नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है MJT Education में। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज हम लोग डिस्कस करेंगे maharashtra political crisis के बारे में। इसमें हम जानेंगे कि एंटी डिफेक्शन लॉ क्या है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ बता दूं तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो eknath shinde हैं, जो shiv sena के एक महत्वपूर्ण लीडर हैं, इन्होंने रिवोल्ट कर दिया है और ये निकल पड़े हैं bjp रूलिंग पार्टीज़ की तरफ। मतलब यहाँ पर जहाँ जहाँ पर ये bjp की पार्टी है वहाँ पर ये निकल पड़े हैं। इनका कहना है कि हमारे पास 40 एम एल एज़ अभी हैं, लेकिन दोस्तों रिपोर्ट के द्वारा ये पता चला है कि इनके पास केवल 33 एम एल एज़ हैं और इसमें से जो 7 इंडिपेंडेंट एम एल एज़ हैं वो सपोर्ट कर रहे हैं अभी भी सरकार को। तो अभी भी इनके पास 37 एम एल एज़ की सिक्योरिटी प्राप्त नहीं हुई है, क्योंकि यदि इनके पास 37 एम एल एज़ इनके साथ रिवोल्ट कर देंगे तो यहाँ पर 55 में से इनको टू बाई थर्ड का जो रेशियो चाहिए वो इनको मिल जाएगा और ये एंटी डिफेक्शन लॉ से बच सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है ये एंटी डिफेक्शन लॉ और किस तरह से ये मर्जर का जो सिनेरियो है वो काम करता है, इन्हें टू थर्ड एम एल एज़ की ज़रूरत क्यों पड़ रही है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको यहाँ का पॉलिटिकल सिनेरियो बताता हूँ। दोस्तों, यहाँ पर हो क्या रहा है कि 2019 के अंदर महाराष्ट्र में हुए थे चुनाव और इन चुनावों में टोटल 288 सीटें थीं, जिनमें से 106 एम एल एज़ bjp के चुनकर आए थे। लेकिन यहाँ पर एनसीपी के 53 एम एल एज़ और कांग्रेस के 44 एम एल एज़ और जो shiv sena की जो पार्टी है उसके 55 एम एल एज़ यहाँ पर चुने हुए थे। तो इन तीनों ने मिलकर एक कोलिशन बनाया जिसका नाम रखा गया महाविकास अघाड़ी कोलिशन, और एक सौ बावन सीटों के साथ में इन्होंने यहाँ के चुनाव जीते, मेजोरिटी प्राप्त करी और यहाँ पर जो uddhav thackeray हैं उनको चीफ मिनिस्टर बनाया गया था। लेकिन यहाँ पर अब जो shiv sena के जो एम एल एज़ हैं उनके द्वारा विरोध किया जा रहा है। अब देखते हैं सरकार गिरती है या बचती है, क्या होता है आगे, वो तो समय के साथ हमें पता चल ही जाएगा। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो में हम आगे बढ़ें उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपको हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी और इसी तरह की ट्रेंडिंग वीडियोज़ हम आपके लिए लाते रहेंगे। दोस्तों, यदि आप ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके लिए MJT Education के द्वारा जीएस एंड साइंस के बैचेस लाए गए हैं। यहाँ पर आपको करंट अफेयर्स ही पढ़ाए जा रहे हैं मात्र 399 रुपये में। तो यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो अभी इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं, आपको लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाएगी। यदि आपकी कोई क्वेरी है तो वो भी आप सॉल्व कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप नंबर दिया गया होगा, वहाँ पर आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करके अपनी जो भी क्वेश्चन है उनको सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पर आपको टॉपिक वाइज क्लासेस मिलेंगी, डिटेल्ड पीडीएफ मिलेंगे और इसके अलावा प्रैक्टिस सेट ही मिलेंगे, जिससे आप अपनी प्रैक्टिस कर, कर सकते हैं और इसके अलावा आप अपनी नॉलेज को भी टेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हुए जानते हैं कि ये जो पर्टिकुलर एंटी डिफेक्शन लॉ है ये स्टार्ट हुआ कहाँ से है। तो दोस्तों, हुआ क्या था कि मैं आपको एक कहानी बताता हूँ। 1967 की एक कहानी है। यहाँ पर क्या हुआ था कि हरियाणा के एक एमएलए थे गयालाल। गयालाल, आपने नाम अक्सर सुना होगा, आपने सुना होगा आयाराम और गयाराम। अब ये शब्द कहाँ से आया है? तो 1967 में इन जो एमएलए थे हरियाणा के, उन्होंने एक दिन के अंदर 3 बार अपनी पार्टी स्विच कर ली। मतलब एक पार्टी से दूसरी पार्टी के अंदर, दूसरी पार्टी से एक और पार्टी के अंदर। तो इस तरह से उन्होंने मतलब 3 बार एक ही दिन के अंदर अपनी पार्टियां बदली।
जिससे ये शब्द पड़ा आया राम और गया राम, मतलब एक पार्टी में आ रहे हैं वहाँ से जाकर दूसरी पार्टी में आ रहे हैं, इस तरह से आया राम गया राम होता रहा है। तो इस तरह से इस पर्टिकुलर इस तरह की चीज़ों को बंद करने के लिए, क्योंकि अक्सर हम देखते हैं कि जो एम एल एज़ होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा पार्टी स्विच कर जाते हैं। हमने अभी मध्य प्रदेश में भी देखा था कैसे पॉलिटिकल क्राइसिस हुआ था 2019 के अंदर, जब पूरी की पूरी सरकार गिरा दी गई थी कांग्रेस की। यहाँ पर भी इस तरह का ही एक केस सामने आया था। तो यहाँ पर जो डिफेक्शन के लिए जो एम एल एज़ हैं वो डिफेक्ट ना कर जाएँ, अपनी पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी में ना जाएँ, इस कारण से पर्टिकुलर एंटी डिफेक्शन लॉ बनाया गया था। 1985 में इसको बनाया गया था। यहाँ पर टेंथ शेड्यूल ऐड किया गया था इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। तो जो एंटी डिफेक्शन लॉ है उसको लाया गया था कि जो मेंबर्स हैं, जो रूलिंग पार्टी है या फिर कोई भी पार्टी है, वो एक एक पार्टी से दूसरी पार्टी में ना जा पाएँ, मतलब अपनी पार्टी को स्विच ना करें। इसके लिए यहाँ पर एक एंटी डिफेक्शन लॉ बनाया गया था और इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में टेंथ शेड्यूल जोड़ा गया 1985 में। और इस टेंथ शेड्यूल को इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा जोड़ा गया था। तो दोस्तों आगे हम बात करें इसके बारे में तो मैं आपको बताऊं कि इसमें तीन कंडीशंस हैं। सबसे पहला क्या है कि कोई यदि पॉलिटिकल पार्टी का कोई मेंबर है तो उस पार्टी का मेंबर यदि अपनी पार्टी को स्विच कर जाता है, मतलब यदि किसी अन्य पार्टी में जाता है अपनी मर्जी से, इसके अलावा यदि वो पार्टी के द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों का पालन नहीं करता है और उनके द्वारा तय किए गए निर्णयों पर नहीं चलता है, तो इस तरह से उसे डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है उस पर्टिकुलर सभा के अंदर से, मतलब उसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या हम कहें मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, वहाँ से उसे डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। इसके अलावा दूसरा सिनेरियो ये है कि जो इंडिपेंडेंट मेंबर्स हैं, जो किसी पार्टी के मेंबर नहीं हैं, तो यदि वो मेंबर हैं और बाद में वो किसी अन्य पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं तो इस तरह से उनको भी डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। इसके अलावा तीसरा जो कंडीशन है वो है नॉमिनेटेड मेंबर्स की। दोस्तों नॉमिनेटेड मेंबर्स हम सभी जानते हैं कि नॉमिनेट किए जाते हैं, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग नहीं करते हैं, ना ही ना ही उनके चुनाव होते हैं, तो उन्हें नॉमिनेट किया जाता है, मनोनीत हम कहते हैं हिंदी में। तो यदि वो वो मेंबर्स अपने टर्म ऑफ ऑफिस के छः महीने बाद यदि किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करते हैं, मतलब यदि उन्हें चुना गया है और छः महीने के बाद यदि वो किसी पार्टी को ज्वाइन करते हैं तब उन्हें डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। मतलब यहाँ पर कंडीशन ये है कि वो अपने जो उनका चुनाव होता है, मतलब चुनाव तो नहीं होता है, जब उन्हें नॉमिनेट किया जाता है तब यदि वो छः महीने के अंदर अपनी कुर्सी संभालने के छः महीने के अंदर किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं तब उन्हें डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा। लेकिन यदि वो छः महीने के बाद किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करते हैं तब उन्हें यहाँ से डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। ये है सिनेरियो पूरा एंटी डिफेक्शन लॉ का। लेकिन यदि यहाँ पर हम बात करें कि डिसीजन अथॉरिटी किसको दी गई है ये डिसाइड करने की, यदि कोई नेता यहाँ से वहाँ पर मतलब एक पार्टी से दूसरी पार्टी में स्विच करके गया, गया है तो उसे हम डिफेक्शन ही मानेंगे। तो ये डिसाइड करता है लोकसभा का स्पीकर या राज्यसभा का चेयरमैन, मतलब अलग अलग कंडीशंस में अलग अलग लोग यहाँ पर ये डिसीजन लेते हैं। जहाँ के जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है, हम प्रिसाइडिंग ऑफिसर एक बेहतरीन शब्द कह सकते हैं यहाँ पर, मतलब जिस भी पार्टी का यदि हम मान लें कि लेजिस्लेटिव असेंबली, जो स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली है, वहाँ से किसी ने डिफेक्शन किया है तो वहाँ पर वहाँ का जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है वो ये तय करेगा। इसके अलावा यदि किसी ने, किसी एमपी ने डिफेक्शन किया है तो लोकसभा का स्पीकर यहाँ पर ये डिसाइड करेगा कि यदि वो डिफेक्शन है या नहीं है। ये चीज़ें यहाँ पर डिसाइड करी जाएंगी। लेकिन ये चीज़ कोर्ट में जाकर चैलेंजेबल करने योग्य है, मतलब ये जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत आता है और यहाँ पर कोई मेंबर जाकर अपना अपना मत रख सकता है। इसके अलावा दोस्तों इसमें एक्सेप्शन भी है। एक एक्सेप्शन क्या है जो मैंने आपको शुरुआत में बताया था मर्जर का। यहाँ पर क्या होता है कि यदि कोई मेंबर यहाँ पर डिफेक्ट करके जाता है, पार्टी स्विच करता है, तब तो हम एंटी डिफेक्शन लॉ लगा सकते हैं। लेकिन यदि उसके साथ में जो पूरी की पूरी पार्टी है उसके टू थर्ड मेंबर यहाँ पर पार्टी स्विच कर जाते हैं, मतलब उसके टू थर्ड मेंबर से क्या तात्पर्य है, तो यहाँ पर मैं आपको बताऊँ, यदि मान लीजिए किसी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर तीस मेंबर्स हैं और यहाँ के बीस मेंबर यदि पार्टी छोड़कर किसी अन्य पार्टी में चले जाते हैं तो यहाँ पर इसको डिफेक्ट नहीं माना जाता है, इसे मर्जर माना जाता है। मतलब इसके टू थर्ड मेंबर यदि किसी अन्य पार्टी में जुड़ गए हैं तो उसे मर्जर माना जाएगा और इसको डिफेक्ट नहीं माना जाएगा और ना ही उन्हें अपने पद से डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। यह है यहाँ पर एक्सेप्शन की कंडीशन, तो इसे मर्जर कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों इस नियम के कई सारे सिग्निफिकेंसेस भी हैं, जैसे कि जो लोग होते हैं, जो नेता होते हैं, वो यदि किसी पार्टी को स्विच कर जाते हैं तो वहाँ पर स्टेबिलिटी नहीं रहती है। लेकिन इस नियम के अंतर्गत कोई नेता आसानी से एक पार्टी से दूसरी पार्टी में शामिल नहीं हो सकता है, जिससे कि उस पार्टी के अंदर स्टेबिलिटी बनी रहती है। इसके अलावा दोस्तों यदि मैं बात करूँ सेंस ऑफ लॉयल्टी की, तो यहाँ पर एक तरह से अपनी पार्टी के प्रति लॉयल्टी का भाव उन नेताओं के अंदर हमेशा रहता है। वो आसानी से एक पार्टी से दूसरी पार्टी में नहीं जा सकते हैं, तो अपनी पार्टी के प्रति उन्हें वफादार रहना पड़ता है। इसके अलावा दोस्तों बेसिक फिलोसॉफी उन्हें याद रहती है अपनी पॉलिटिकल पार्टी की कि किस कारण से हम इस पार्टी से जुड़े थे और किस कारण से हम इस पार्टी में हैं। यदि हम किसी पार्टी दूसरी पार्टी में जाते हैं तो उसकी फ़िलोसॉफी क्या रहेगी, इसके बारे में भी उन्हें सोचना पड़ता है। इसके अलावा उन्हें मतलब अपनी पार्टी को स्विच करने से पहले बार बार सोचना पड़ता है, जिससे कि उन्हें आगे दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। इसके अलावा क्रिटिसिज्म भी है इसके कुछ, मतलब एक साइड तो इसकी कुछ सिग्निफिकेंस है, एक साइड इसके क्रिटिसिज्म भी हैं। कई लोगों ने इसको एक तरह से क्रिटिसाइज़ किया है। दोस्तों इसको क्या बताया गया है कि एम्बिगुअस नेचर ऑफ स्प्लिट, मतलब यदि कोई नेता यहाँ से वहाँ पर जाकर स्प्लिट करना चाहता है नहीं जा सकता है, लेकिन यदि इसके विपरीत यदि एक ग्रुप मतलब कि two third member of the party यदि स्विच करना चाहें तो वो आसानी से कर सकते हैं। इसे वो एंटी डिफेक्शन लॉ की श्रेणी में नहीं माना जाता है। तो इसमें से कई सारे ऐसे एग्जांपल्स हमको देखने को मिले हैं, कई सारे स्टेट्स में इस नाम पर कई सारे नेताओं ने पार्टी स्विच करी है और हमें कई सारे स्टेट्स के अंदर तख्ता पलट होते हुए भी दिखा है। पूरी की पूरी पार्टियां गिर गई हैं और इसके अलावा कोई दूसरी पार्टी अपनी मेजोरिटी वहाँ पर स्थापित करने में सक्षम हो पाई है। इसके अलावा दोस्तों बात करें पावर ऑफ स्पीकर, मतलब इसमें बताया गया है कि जो इन लोगों का कहना है जो इसे क्रिटिसाइज़ करते हैं कि स्पीकर के पास जो पावर दी गई है डिसाइड करने की कोई लॉ एंटी डिफेक्शन के अंतर्गत आता है या नहीं, मतलब कोई व्यक्ति यदि पार्टी स्विच करता है तो वो एंटी डिफेक्शन लॉ के अंदर आएगा या नहीं। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं ये स्पीकर को नहीं दी जानी चाहिए, मतलब स्पीकर के पास लीगल इन्फॉर्मेशन नहीं होती है इस पर्टिकुलर चीज़ को हैंडल करने की, ये उनका कहना है।
इसके अलावा दोस्तों इसमें इन लोगों का कहना है जो इसको क्रिटिसाइज़ करते हैं कि no penalty for political parties, मतलब कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए इसके अंदर कोई भी पेनल्टी नहीं दी गई है। यदि कोई नेता पार्टी स्विच करता है तो नेता के ऊपर एंटी डिफेक्शन लॉ लगाया जाता है, लेकिन यदि कहीं ना कहीं वो सही हुआ तो यहाँ पर पार्टीज़ के लिए कोई भी दंड निर्धारित नहीं किया गया है। इसके अलावा no freedom to go against the party whip, मतलब पार्टी के अगेंस्ट जाने के लिए भी इनके पास फ्रीडम नहीं होता है। जो एम एल एज़ होते हैं या एम पीज़ होते हैं उन वो पार्टी के विपरीत नहीं जा सकते हैं। तो यहाँ पर पार्टी एक तरह से डिक्टेटरशिप का काम भी कर सकती है। इस तरह से यहाँ पर ये चीज़ को डिफाइन करा गया है। दोस्तों इसके बाद हम देखें कि कुछ सजेशंस भी दिए गए हैं इस पर्टिकुलर नियम के अंदर कि इसको बदलाव करने की क्या, किस तरह से बदलाव करने की ज़रूरत है। इस, इसमें एक बहुत बड़ा नाम है हामिद अंसारी जी का, जो कि हमारे फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट भी रहे हैं। इनका कहना है कि इस पर्टिकुलर नियम का उपयोग केवल नो कॉन्फिडेंस मोशन के अंदर ही करना चाहिए। जब सरकार को बचाने की ज़रूरत आती है तभी इस पर्टिकुलर नियम का उपयोग करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों इलेक्शन कमीशन का ये कहना है कि यहाँ पर जो जो डिसाइडिंग अथॉरिटी होती है वो स्पीकर से हटाकर हमें दे देनी चाहिए, हम बेहतर तरीके से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली कहा है कि पार्लियामेंट को एक, एक, एक इस तरह की ट्रिब्यूनल बनाना चाहिए जहाँ पर रिटायर्ड जज रिटायर्ड जज ऑफ हायर जुडिशरी, मतलब कि जो उच्च उच्च न्यायालय के जो जज होते हैं वो इस ट्रिब्यूनल के अंदर हों और वो डिसाइड करें कि कोई भी जो नेता के द्वारा पार्टी स्विच करी गई है वो इस पर्टिकुलर नियम के अंतर्गत आती है या नहीं आती है। इसके अलावा दोस्तों कुछ लोगों का ये भी कहना है कि प्रेसिडेंट और गवर्नर को अपने अपने स्तर पर ये चीज़ें लेनी चाहिए। प्रेसिडेंट को पार्लियामेंट के संदर्भ में और गवर्नर को स्टेट्स के संदर्भ में ये चीज़ें लेनी चाहिए और वो इस चीज़ को डिफ़ाइन करें कि कोई व्यक्ति इस नियम के अंतर्गत आता है या नहीं आता है। इसके अलावा इंटरनेशनल लेवल पर देखें दोस्तों तो भारत के अलावा और कई देशों में ऐसे नियम और हैं, जैसे बांग्लादेश, केन्या, साउथ अफ्रीका, जी ये दो अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं, यहाँ पर भी ऐसे नियम हमें देखने को मिलते हैं। बांग्लादेश के अंदर आर्टिकल 70 के अंदर ऐसा नियम है कि यदि कोई व्यक्ति अपनी पार्टी को स्विच करता है तो अपनी सीट उसको वहाँ पर वैकेंट करनी होगी, मतलब अपनी वहाँ से उसे पद से इस्तीफ़ा देना होगा, इस तरह का एक नियम है। और इस पर जो डिसाइडिंग अथॉरिटी है वो है speaker to the election commission. इसके अलावा केन्या की बात करें तो केन्या के सेक्शन 40 के अंदर, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन के सेक्शन 40 के अंदर ये बात लिखी गई है कि यदि कोई पार्टी से वो करता है, स्विच करता है तो उसे रिज़ाइन करना होगा अपने पद से, और यहाँ पर जो डिसीजन अथॉरिटी है वो है स्पीकर। इसके अलावा दोस्तों सिंगापुर की बात करें तो सिंगापुर के आर्टिकल 46 में लिखा हुआ है कि यदि कोई व्यक्ति पार्टी स्विच करता है तो उसे अपनी सीट खाली करनी होगी, उसे अपना रेजिग्नेशन देना होगा। और आर्टिकल 48 के अंदर लिखा गया है कि पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि वो डिसाइड कर सकती है किसी भी व्यक्ति को वो एंटी डिफेक्शन लॉ के आधार पर डिस्क्वालिफिकेशन दे सकती है। इसके अलावा दोस्तों यदि मैं बात करूँ साउथ अफ्रीका की, तो साउथ अफ्रीका में section 47 of the South African constitution, यहाँ पर भी इसी बात को लिखा गया है। और।
वो व्यक्ति अपनी मेंबरशिप को लॉस कर जाता है और पार्लियामेंट से भी उसे अपना रेजिग्नेशन देना होता है। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पर साउथ अफ्रीका के संविधान में भी हैं। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको समझ में आई होगी। मैंने आपको बताया इसमें एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में, इसके बाद मैंने आपको बताया जो महाराष्ट्र में पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा है। तो इन सारी चीज़ों को आप उम्मीद है बेहतर तरीके से समझ पाए होंगे, काफ़ी ज़्यादा नॉलेज यहाँ से गेन कर पाए होंगे। यदि आप हमारा ऐप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं by searching MJT current affairs and GK app on the Play Store. यहाँ पर आपको हमारी वीडियोज़ के पीडीएफ मिल जाएंगे, हमारी वीडियोज़ मिलेंगी, इसके अलावा क्विजेज भी मिलेंगी, जिससे आप अपनी नॉलेज को टेस्ट कर सकते हैं। आप ये जाँच सकते हैं कि आपका लेवल कितना है। इसके अलावा आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हमारी वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट मिल जाएंगे, हमारी वीडियोस के पीडीएफ मिलेंगे और फ्री में क्विजेज भी मिलेंगी। दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको लाइक ज़रूर कर दीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।